इसका जो रेजिस्टेंस है वो थ्री रुपीज़ का है। अगर ये भी टूट जाता है तो इसका जो लास्ट रेजिस्टेंस है वो है टू पॉइंट फिफ्टी पैसे का। तो टू पॉइंट फिफ्टी पैसे के आसपास हमको इसको बाय कर सकते हैं, लेकिन अभी share से तो हमको दूरी बना के रखनी है। जब भी ये ढाई रुपये के आसपास आए तभी हमको इसको बाय करना है। नमस्ते दोस्तों, आपका फिर से एक बार स्वागत है आपके अपने चैनल में। आज हम बात करेंगे पेनी स्टॉक के बारे में। तो कंपनी का जो नाम है gyscoal alloys ltd, इसको शॉर्ट फॉर्म में GAL भी कहा जाता है। तो मात्र साढ़े तीन रुपये का स्टॉक है। क्या इस स्टॉक को हमको बाय करना चाहिए, सेल करना चाहिए या होल्ड करना चाहिए, ये सारी जानकारी आज हम इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। कंपनी का जो कामकाज है स्टेनलेस स्टील से जुड़ा हुआ है। तो कंपनी की और जानकारी अगर आप लेना चाहते हो तो आप इनके वेबसाइट पर विजिट करके भी जानकारी ले सकते हो। वही करंट प्राइस आप देख सकते हो थ्री पॉइंट फिफ्टी एट पैसे की है। इसने हाई किया था फाइव पॉइंट ट्वेंटी फाइव पैसे का, इसका लो है वन पॉइंट नाइन्टी पैसे का। बुक वैल्यू माइनस है, डिविडेंड ये कंपनी नहीं देती है। फेस वैल्यू वन रुपीज़ की है। R O C minus twenty two percent का है, आर ओ ई ज़ीरो ही है। प्रमोटर होल्डिंग आप देख सकते हो थर्टी एट परसेंट की है और डेप्ट कंपनी के ऊपर एटी टू करोड़ का है और रिजर्व माइनस फोर्टी फाइव करोड़ के हैं। कुल मिला के देखा जाए तो कंपनी ठीक ठाक है, बहुत अच्छी भी नहीं है, बहुत ख़राब भी नहीं है। अब ख़राब इसलिए नहीं है क्योंकि प्रमोटर की जो होल्डिंग है वो डिसेंट है, थर्टी एट परसेंट की प्रमोटर की होल्डिंग है। इस वजह से ये कंपनी मुझे अच्छी लग रही है। इसका जो राइट इशू आया था दिसंबर महीने में, तो बहुत से लोगों ने इस राइट इशू में पार्टिसिपेट किया होगा। जब भी किसी कंपनी का राइट इशू आता है तो उस कंपनी का जो share वैल्यू है उसमें वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। कल के ट्रेडिंग सेशन में भी इसे लोअर सर्किट लगा था, तो आज भी इस share में लोअर सर्किट लगता हुआ हमको नजर आया। तो इस कंपनी से हमको फिलहाल तो दूरी बना के रखनी है। तो हमको इसको बाय कब करना है इसके बारे में एक बार देख लेते हैं। अभी भी इसको लोअर सर्किट ही लगा हुआ है, तो इस कंपनी का हमको अभी बाय नहीं करना है। उसके पीछे का रीज़न है वो हम चार्ट के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं दोस्तों। इसकी जो एक्शन शुरू हुई थी दोस्तों, वो शुरू हुई थी यहाँ से टू पॉइंट फोर्टी एट से ये share भागना शुरू किया था और इसने हाई किया था करीबन एट रुपीज़ का। उसके बाद ये share गिरता ही चला गया, गिरता ही चला गया और अब इसका जो प्राइस है करीबन थ्री पॉइंट फिफ्टी फाइव है। तो इसका जो रेजिस्टेंस है वो थ्री रुपीज़ का है। अगर ये भी टूट जाता है तो इसका जो लास्ट रेजिस्टेंस है वो है टू पॉइंट फिफ्टी पैसे का। तो टू पॉइंट फिफ्टी पैसे के आसपास हमको इसको बाय कर सकते हैं, लेकिन अभी share से तो हमको दूरी बना के रखनी है। जब भी ये ढाई रुपये के आसपास आए तभी हमको इसको बाय करना है। कंपनी का नाम एक बार फिर से देख लीजिए दोस्तों, इसका शॉर्ट फॉर्म है GAL। तो GAL को आपको बाय कर सकते हो। फिफ्टी परसेंट अमाउंट जो है थ्री रुपीज़ में बाय कर सकते हो आप, और बची हुई जो फिफ्टी परसेंट अमाउंट है जब ये ढाई रुपये के आसपास आए तब इसको आप एवरेज कर लेना। और ये जो प्राइस है एक महीने में भी आ सकती है, तीन महीने में भी आ सकती है या चार महीने में भी प्राइस आ सकती है। लेकिन आप इसको अपने वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हो। जब भी इसके आसपास इसकी प्राइस आ जाए आप इसे बाय कर सकते हो।
किसी भी प्रकार का हड़बड़ी वाला मामला नहीं करना है हमको, क्योंकि स्टॉक मार्केट एक ऐसी चीज़ है, हमको इसको वॉच लिस्ट में ऐड करना पड़ता है। उसके बाद हमको हर दो दिन के बाद या चार दिन के बाद हमको इसको ट्रैक करना पड़ता है। हमारी प्राइस जब आएगी तभी हमको बाय करना है। बाय करने से पहले एक बार खुद चेक कर लेना, हो सके तो financial advisor से बात कर लेना, तभी इस शेयर को बाय करना, क्योंकि पेनी स्टॉक में कभी भी लोअर सर्किट लगता है, कभी अपर सर्किट लगता है। हमारी प्राइस अगर हंड्रेड परसेंट हमको प्रॉफिट हो जाता है तो हमारा जो कैपिटल है प्लस कुछ प्रॉफिट हमको विड्रॉ कर लेना चाहिए। यही नियम है स्टॉक मार्केट का। हम वेट करते रहते हैं कि शेयर और बढ़ेगा, पाँच रुपये है तो आठ रुपये होगा, आठ रुपये की जगह दस रुपये होगा, फिर बीस रुपये जाएगा, मैं पाँच साल तक इस शेयर को देखूंगा ही नहीं। ये गलती बिल्कुल नहीं करना है। शेयर मार्केट में जैसे ही आपका हंड्रेड परसेंट अमाउंट हो जाए, आपको एटलीस्ट आपकी जो कैपिटल है और कुछ हो सके तो प्रॉफिट उसको विड्रॉ कर लेना चाहिए। ठीक है दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो शेयर एंड लाइक कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।